हेलो फ्रेंड्स, welcome again. तो हमने 5 मार्च को 5 किलोवाट अडानी टॉपकॉन के लिए Pm Muft bijali Yojana के अंतर्गत अप्लाई किया था और 26 जून को लगभग साढ़े तीन महीने बाद हमारी जो 78,000 की Subsidy है वो अकाउंट में आ चुकी है। काफ़ी सारे लोगों को इसी डेट में Subsidy मिली है। तो चलिए देखते हैं पूरा प्रोसेस क्या है। तो सबसे पहले तो आपको पीएम सूर्य घर योजना की वेबसाइट पे आ जाना है। चलिए हम लॉगिन कर लेते हैं, कंज्यूमर लॉगिन। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। याद रखिए आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। जब आप अप्लाई करोगे तब वेंडर से बोल दीजिए कि आपका नंबर ही रजिस्टर करे ताकि आप बाद में अपना स्टेटस चेक कर पाओ। फिर बाद में आपका ओटीपी आएगा। ओके, तो हम लॉगिन हो चुके हैं। सो सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि जब से हमने अप्लाई किया था तब से लेकर हमारी Subsidy आने में कितना टाइम लगा है। तो ये देखिए 5/3/2024 को हमने अप्लाई किया था, एप्लीकेशन 5/3/2024। फिर हमारी फिजिबिलिटी 27 तारीख को अप्रूव हुई थी। तो फिजिबिलिटी अप्रूव होने में एक हफ्ता लगता है, पर मेरे केस में कोई दिक्कत आ गई थी इसलिए 27 को हुई थी। फिर बाद में वेंडर सिलेक्शन करना होता है, ये सब कुछ प्रोसेस आपके वेंडर ही करते हैं। फिर ये जो वर्क स्टार्ट है, वर्क स्टार्ट एग्रीमेंट कॉपी 5/6/2024 की, ये अभी अभी अपडेट हुआ है। सो यहाँ पे देखिए सोलर इंस्टॉलेशन डिटेल इन्होंने 5/4/2024 को सबमिट की थी वेंडर ने। हमारे जो भी बोर्ड होते हैं वहाँ पे ये लोग इंस्टॉलेशन डिटेल सबमिट करते हैं, वो 5/4 को सबमिट की थी। फिर हमारा इंस्पेक्शन हुआ था और नेट मीटरिंग हुई थी उसके बाद। ये प्रोजेक्ट कमीशन हमारा 10/6/2024 को हुआ था। हमने Subsidy के लिए जो रिक्वेस्ट थी वो 15/4/2024 को ही डाल दी थी और Subsidy डिसबर्सल यहाँ पे दिखा नहीं रहा है। 26 जून को हमारी Subsidy अकाउंट में आ चुकी है। ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ मैसेज। तो ये जो पूरा प्रोसेस है अप्लाई करने से लेकर के Subsidy अकाउंट में आने का, वो साढ़े तीन महीने मेरे केस में लगा, क्योंकि इलेक्शन आ गए थे तो एक महीना ज़्यादा लगा। तो आप 2 से ढाई महीना पकड़ के चलिए आपकी Subsidy अकाउंट में आई जाती है। इंस्टॉलेशन मतलब कि जब आपकी नेट मीटरिंग खत्म हो जाती है पूरा प्रोसेस, तो उसके बाद एक महीने के अंदर अंदर आपकी Subsidy आ जाएगी। चलिए मैं आपको वन बाय वन एक्स्ट्रा चीज़ें भी दिखा देता हूँ। सो अगर आप कंटिन्यू करना चाहते हैं तो सो यहाँ पे सबसे पहले देखिए एप्लीकेशन एक्नॉलेजमेंट। सो इसे क्लिक करके देखते हैं क्या है ये। सो ये रही एप्लीकेशन एक्नॉलेजमेंट। तो यहाँ पे हमने 5.1 किलोवाट का अप्लाई किया था, बस वही है, कुछ नहीं है। और क्या है, ई टोकन। सो जब हम अप्लाई करते हैं तो यहाँ से हमें एक सर्टिफिकेट मिलता है। एक मिनट लोड हो रहा है। सो इस प्रकार का सर्टिफिकेशन मिलता है कि आप 78,000 की Subsidy के लिए एलिजिबल हो। फिर आगे देखते हैं, ये बैंक डिटेल है, वो आप इंस्टॉलेशन के बाद या तो फिर लास्ट स्टेप में कर सकते हैं जब आपको Subsidy की ज़रूरत होगी। तो ये अभी यहाँ पे है। और वेंडर सिलेक्टेड, तो ये सब कुछ वेंडर ही करते हैं। यहाँ पे हमारा वेंडर का नाम है, इसे क्लोज कर देते हैं। ये है फिजिबिलिटी लेटर। अप्लाई करने के बाद सबसे पहले हमें फिजिबिलिटी अप्रूवल चाहिए होता है। सो ये वही लेटर है फिजिबिलिटी अप्रूवल के लिए। फिर इसके बाद में एक यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं 5.1 का अप्लाई किया है। ये आपका इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड हो गया, नाम, डेट वगैरह। सो यहाँ पे फिजिबिलिटी अप्रूवल मिल चुका था। फिजिबिलिटी अप्रूवल आने के बाद ही हमारा जो इंस्टॉलेशन है वो स्टार्ट होता है। उससे पहले यहाँ पे इंस्टॉलेशन से पहले यहाँ पे कुछ एग्रीमेंट आपको साइन करने होते हैं आपके और वेंडर के बीच में। सो ये इसकी कुछ डिटेल है, मैं आपको अपलोडेड डॉक्यूमेंट भी दिखा देता हूँ। सो कुछ इस प्रकार का पचास रुपए के स्टैंप में ये लोग अपना एग्रीमेंट करके जाते हैं। सो इस एग्रीमेंट में कुछ भी नहीं है, बस जो भी वो लोग आपके साथ इंस्टॉल करने वाले हैं, जिसकी डिमांड आपने की होगी कि भाई ये वाला इन्वर्टर दे, कौन सा इन्वर्टर लगाने वाले हैं, वो सब कुछ ये लोग यहाँ पे मेंशन कर देते हैं। सो आप दोनों के बीच में कोई भी मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो। सो ये कुछ इस प्रकार का एग्रीमेंट है। सो ये भी इन्हें जमा करना होता है। फिर आते हैं इंस्टॉलेशन डिटेल के बारे में। सो एग्रीमेंट होने के बाद ये रही कुछ इंस्टॉलेशन डिटेल्स। तो यहाँ पे वेंडर नेम लिखा हुआ है। ये हमारी कैपेसिटी 5.4 की इन्वर्टर कैपेसिटी के सोलर का इन्वर्टर। फिर यहाँ पे 565 वॉट के module, 9 panel, Adani, serial number panels के। ये है स्ट्रक्चर सर्टिफिकेट, ओपन करते हैं। सो ये रहा स्ट्रक्चर सर्टिफिकेट। तो इन्हें इस स्ट्रक्चर सर्टिफिकेट भी देना पड़ता है। मतलब यहाँ पे देखिए 150 किलोमीटर पर आवर की जो विंड स्पीड है वहाँ पे भी इसे सुरक्षा मिलेगी, ऐसा स्ट्रक्चर इन्होंने लगाया है। मतलब ऐसी ऐसी बातें लिखी हुई है इसमें। स्ट्रक्चर का सर्टिफिकेट है और कुछ नहीं। चलिए बाकी कुछ देख लेते हैं। यहाँ पे फोटो ऑफ सोलर देखते हैं। तो ये देखिए ये तो मेरे मदर का नाम लिखा है और अंकल दूसरे कोई और है। सो चलता है ये सब, किसी और का फोटो लगा दिया है। और फिर बाद में यहाँ पे इन्होंने जितने भी प्रोटेक्शन लगाए हैं, surge protection device, yes, MCB लगाई हुई है, अर्थिंग प्रॉपरली किया हुआ है और ये लाइटनिंग अरेस्टर भी लगा हुआ है। सो ये सारी इंस्टॉलेशन डिटेल्स है जो वो लोग सबमिट करते हैं। फिर बाद में यहाँ पे प्रोजेक्ट कमीशन, सो ये रही प्रोजेक्ट कमीशन की डिटेल, ठीक है। तो यहाँ पे बाद में लास्ट में ये सब कुछ हो जाने के बाद आपको Subsidy रिडीम करना होता है। अगर आपने बैंक अकाउंट डिटेल पहले से नहीं सबमिट की तो यहाँ पे लास्ट में आप कर सकते हैं। फिर बाद में आपको रिडीम Subsidy करनी है। सो ये देखिए मैंने सेवेंटी एट थाउजेंड रुपये के लिए अप्लाई किया था, मतलब वेंडर नहीं किया था, हमें कुछ नहीं करना होता है। तो यहाँ पे आपको अपनी bank account number, IFSC code वगैरह डाल के Subsidy के लिए अप्लाई करना होता है। इस अप्लाई के बाद आपको वन मंथ के अंदर आपकी Subsidy आपके बैंक अकाउंट में आ जाती है।
अगर आप बैंक लोन लेना चाहते हैं तो यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काम में आएगी। Thanks for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।